हमने समझाने का कोशिश किया जो उनकी मोलिक बात था समझाने का कोशिश किया कई मित्रों ने उसको समझ के आज की इस प्राइट से बारी रहे लेकिन मेरे पास जो घबरे हैं अभी देश की काम का सोभाविक है नियंतरी के पीशे सिर्फ एक मकसद है टांस्पोर्ट नितियों के खिलाब वर्ताल नहीं है वो केंद्रिय मैदूर संगठनों की जो हर्ताल है उसको जो है दिग्ध्रमित और डाइवर्ट करने के लिए भारती जनता पार्टी द्वारा प्रायोजित हर्ताल है जिससे कि यह जो केंद् अब पूरे जो विकसित शील देश हैं हों चाहे विकसित देश हों उस सारे देश जो है वो श्रम अपने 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 श्रम खानूनों में समय के अनुसार फिर बदल कर रहे हैं ताकि शर्मिकों के आर्टिक सामाजिक सुरच्छा को और फुक्ता और मस्भूत बनाया जा इसलिए हमें रखता है कि इस्टूरियो टाइप उसका गुरोध करना और इस्टूरियो टाइप उस पर जो है वो बिल्कुल अड़े रहना ठीक नहीं है उनकी डिमांड और भी बहुत सारी सिकों है जो उनको चुनाव से पहले केश्विवाल जी ने वायदा किया था आज हमारे जाए वो इटी सी के पैंशनर्स हो आज चाहे हमारे डेली बेजर्स हो एटॉप की करमचारी हो चाहे ऑटो वाले हो यह सब के सब लोग जो है ठगा हुआ महसूस करते हैं आज भारती जनता पार्टी की सरकार में सारे देश के लोग पर इप्तान है और लोगतंत्र के अंदर इसके अलावा कोई रहस्ता नहीं है कि इहतजाज करें धरने पर बैठें बंद का आवाहन करें यह तो इप्तदाई इश्ख है आगे आगे देखिए उतार कि चलिए महमानों के रुख करूंगा उससे पहले आज का सवाल एक बार फिर से आपके सामने रखते हैं क कि दो दर्शक है उनकी भी राए जानेंगे शौकत अली साब डीड़वाना से और खालिद कुरेशी साब विकानेर्च अमर साथे शौकत अली साब आपकी के राए हैं मतलब सरकार पर आज की हर्ताल का कोई असर नहीं था चलिए शौकत अली साब बहुत बहुत शुक्रिया खालिद कुरेशी साब आप क्या कहेंगे साथ मांगों पर केंद्र विचार करने के लिए तयार है साब ने कहां कोई ऐसी एक मांग है जिस पर ये कहा गया कि हम इस पर सहमत है ये मेरे पास में साथ मांग है साथों मांगों सरकार ने सहमत ही व्यक्त की है सरकार ने मिनिमम वैज इसको बढ़ाने के लिए दिया है सरकार ने कहा कि हम सबसे बड़ा मुद्दा मरा था कि श्रम कानूनों में केंद्र सरकार जो जो सारे ट्रेड वृूंज लियुशन से उनके साथ वारता कोई आशमपद्र में हुद महामंत्री बरिजेश जी उपाद्या है उनको इतनолот लिखा है उनको पत्र लिखा एख ब THE Mढोль हभी हे वारता के लिए उसी सरकार के पास जाए mellan 1 दिन जो पत्र है इन्टक या फिर लेफ्ट जो सीटू है वो क्या ये नहीं कह सकते ये दावा नहीं कर सकते कि ये पत्र उनकी पास नहीं पहुँचा है बार्त मेरे के ऊज़रे कोई बार्त में को ये लागता है है अम्रहराम जी सरकार आप darüber बात करूछे है, अम्रहाराम अम्रहाराम जी पत्रीकु सरकार आपके बात काली ये आज है आज आप देखिए सारुजनिक उपकरम हैं उसमें ठेका मजदूर 50 परसेंट हैं प्राइबेट मों 70 परसेंट हैं मनलब जिस तरह से निचोड़ा वही काम और 10 परसेंट मजदूरी मिल रही है आप अंदाजा कीजिए कि यह जिन उदारी करण नीजी करण की तो लीति अज बनाने में पांच गंटा लगता उसको एक हजार रुपया मैंने का मलब आप अंदाजा कीजिए वह उसको मांदे है उस चोटी बुनियाद का जहां तक यह बात नहीं पहुद पारी दो दर्सेके उसके बाद गुमान सिंग जी मैं आपका भी रुक करूंगा अशोग अज्वेर जैने कमादिर अजवेर से अशुक पंडीच साब आप क्या कहेंगे नमस्कार जब्लानों से दिए। बाद अबनाट श्राइब है अब अब श्रकार दो है उप्र नहीं है राजेंदर जैन साब आप क्या कहेंगे चलिए सरकार के लिए आपका ये सुझावता बहुत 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 शुक्रिया गुमान सिंग जी आपको क्या लग रहा है कि रूथ्रा साब की बाद से कमशे का ममरा राम जी सेहमत नहीं लेकिन इन्टक को तो होना चाहिए राजनीतिक दल को आप भी फोलो करते हैं आप भी समझते हैं मांगो का और वारता ही एक सुझाव का रास्ता हो सकता है देखिए जो रूथ्रा साब जो कह रहे हैं पहली चीज़ तो यह है कि इन्हों ने कहा कि एक दिन की हरताल करके क्या होगा और फिर वारता उसी सरकार के पास जाना पड़ा है तो एक दिन की हरताल पे चार दिन पहले तक हर हरताल पर जा लेके हर गोशना पतर पर बीजे बीजे बीएमेस ने दस्कत किये हैं तो यह बात बिल्कुल गलत है कि एक दिन की हरताल के लिए को निया चीज़ नहीं है भी वई बन्हां को मन्वाइन के लिए हर्ताल कर रहे थे उस हर्ताल में नोगत पर चाली थे सवाल एक हैं कि श्रम गाणून है इनको लेकर सरकार कर तरक है कि आज दुनिया में श्रम कानून बदले जा रहे हैं मौझुदा दोर की जरूरत है वरना विदेशी निवेश नहीं आएगा, देश का विकास नहीं होगा, उद्योगी की काईंबंध होती जाएगी, उसको लेकर आप लोग क्या कहेंगे, क्या ये नीती जो है जापानी जोन हो, या फिर सेज हो, क्या इनको श्रम कानूनों में संचोधन के बीना भारत में लाये जा सकता है, रा केवल कागेश दिखाने से नहीं होगा असल बात यह है कि आप जो कह रहे हैं कि कितना कितना विदेशी निवेश नहीं आया है तो यही आलत क्या यही तस्वीर के नहीं में यह जो बारे मांगे के ले करके जो कहने है साथ पर सहमती है यह बिलकुल जूट है यह इनकी फेस सेविंग फॉर्मूला है जी बीमस ने जो एन वकत पर बैक आउट किया है उसका फेस सेविंग निकाला के साथ बिद्दों पर सहबती है यह बिलकुल गलत है किसी एक पर सहबती नहीं है और साथ मालने तो कौन अर्ताल करेगा अब बार मैंने कभी वी ऐसा नहीं सुचा कि देश हमारा ने पहले देश से प्रेम हैं देश वासू से प्रेम हैं यह सरकार जो हुई है यह सरकार ने हम पर थोपी है और बीमस उसमें एन वक्त पर साब क्या कारण है कि आपकी सरकार को हमेशा मजदूर के खिलाफ समझा जाता है नज़े मजदूर देश में नवे달 परसेंट मजदूर है पहले देश मजदूरों का है उसके बाद इजनिश मैन और सब और सुरुआत मजदूरों से होती है ऐसा क्यों कहा जा रहा है कि श्रम जो नए कानून है संचोधन जो है वो कारुबारियों की अक्वे नहीं तोई है लेकिन बीजेपी का यह नारा है वास्तुकता में यह है कि विदेशी कंपनियों को यहां लाके स्थापित करने के लिए मैं इसमें बात करूँगा ब्रेक की बात करूँगा इंडरोजे साहब आपकी राए जानना चाहेंगे ब्रेक सिप बहले करमचारी नहीं है करमचारी विरोधी नहीं है और करमचारी विरोधी को लेकर बात है मुझूदा सरकार की श्रम नीतिया क्या मजदूर के हक्म है सरकार के लिए फिलाल एक ब्रेक पर जा रहे है आप दिए ब्रेक के बात जब लोटेंगे तो निवेश को लेकर बात करेंगे राजस्तान की हो चाहे केंदर की नीतिया हो उनको लेकर बात करेंगे क्या इन श्रम नीतियों में कहीं वो असर पड़ता है उस पर बात होगी LC जेन साब आप बने रहीएगा ब्रेक के उस पार आप से बात होगी खिलाल एक ब्रेक है और यहां से जाने के ने खुशा शाद है यहां से बोट सारी परेशानी है को कि आप कि आप कि झाल झाल